क्या हुआ है, वो अगर मरी है तो किस कारण से, अगर आत्महत्या की है तो किस कारण से की है, या हत्या हुआ है तो कौन किया है, इसका तो एकदम जांच होना चाहिए, सीबीआई जांच हो इसका, ताकि पता चले आगे कि कोई लड़की के साथ ऐसा ना हो, किसी लड़के के साथ ऐसा ना हो।
हम्म,
हम सबके लिए बोल रहे हैं, आज इतनी हीरोइनें हैं भोजपुरी में, चाहे हीरो हैं, किसी के घर ऐसा घटना घट सकता है।
बिल्कुल।
आज क्यों चुप है सभी लोग? बनारस में सब लोग के अंदर से इंसानियत ख़त्म हो गया। इतने कलाकार हैं बनारस यूपी से, आप लोग क्या कर रहे हैं वहाँ पे? आप लोग को घाट पे नहीं जाना चाहिए था? वहाँ पे जितने टेक्नीशियन हैं, जितने जितने भी लोग हैं, कैमरामैन हो, राइटर हो, सिंगर हो, कोई भी हो, इतना लोग आप लोग काम किए हैं उसके साथ, ऐसा कोई नहीं होगा जो कि बनारस में काम नहीं किया होगा Aakanksha Dubey के साथ में। तो उनसे मांग है जो पावर में है।
हम्म।
आप Ravi Kishan भैया सांसद हैं आप गोरखपुर से, दिनेश लाल यादव भैया वहाँ आजमगढ़ से सांसद हैं, Manoj Tiwari भैया एक पावर नेता के बहुत बहुत बड़े नेता हैं आप। आप लोग को आवाज़ उठाना चाहिए कि आप लोग के साथ की लड़की आप लोग के साथ भी काम की है वो, और आप लोग अच्छे से जानते हैं उसको, और अगर नहीं भी जानते हैं तो एक कलाकार के नाते, एक फैंस के नाते, एक इंसानियत के नाते आपको आवाज़ उठाना चाहिए था।
नमस्कार, मैं नीजू स्वागत करता हूं सभी का अपने चैनल भोजपुरी गॉसिप पे। तो जी हाँ, हमेशा चटपटी मजे बातें करता हूं, लेकिन कोई नहीं चटपटी होगा, क्योंकि दो दिन पहले ही Aakanksha Dubey नाम परिचित ही होगा और इंटरव्यू आप लोग देख ही रहे होंगे, काफ़ी सारा अपडेट चल रहा होगा। लेकिन आखिरकार एक सवाल छूटता है भोजपुरी इंडस्ट्री पे। भोजपुरी के तीन बड़े सुपरस्टार हैं, पहले Manoj Tiwari, फिर Ravi Kishan, फिर Nirahua, उसके बाद khesari lal yadav, उसके बाद पावर स्टार पवन सिंह। ये पांच ऐसे नाम जिन्हें हर कोई जानता है, जो पैदा होता है वो भी जानता है, लेकिन Aakanksha Dubey के मौत पर सभी लोग चुप्पी साधे हुए हैं। आखिरकार क्यों चुप हैं? एक लड़की मरती है और लोग उसका मजाक उड़ाते हैं सोशल मीडिया पर, ऐसा क्यों है? कई सारे सवाल खोजने की कोशिश करेंगे, जवाब खोजने की कोशिश करेंगे गुंजन भैया के साथ में, लेकिन पहले भैया का स्वागत करते हैं चैनल पर। स्वागत है भैया।
Thank you भाई।
भैया एक बात बताइए, एक लड़की डेथ करती है और जो पांच नाम है, तीन नाम तो खैर सांसद हैं, ये चुप है, आखिरकार क्यों? आपको ऐसा नहीं लग रहा है कि ये भोजपुरी के साथ जाती हो रही है या उस लड़की के साथ जाती हो रही है?
ये तो बहुत दुख का विषय है और जब से यह घटना सुने हैं मन में बहुत दुख है, मतलब दिमाग से निकल ही नहीं पा रहा है ये बात।
रोज़ काम करना चाह रहे हैं, कुछ कोई रिकॉर्डिंग कोडिंग नहीं हो पा रहा है, ना शूटिंग हो पा रहा है। ऐसा लग रहा है कि बार बार उसका चेहरा सामने आ रहा है, जबकि हम लोग ज़्यादा काम नहीं किए उसके साथ, लेकिन एक इंसानियत के नाते, एक कलाकार होने के नाते, जब इतने फैंस लोग जो गाना सुनते हैं, उन लोगों का कमेंट्स देखिए कितना दुख में है।
हम्म। हम्म।
तो हम लोग तो उसके साथ काम किए हैं और भोजपुरी इंडस्ट्री की एक अच्छी हीरोइन है, थी, अब तो थी ही बोलना पड़ेगा।
हम्म।
विश्वास नहीं हो रहा है कि वो हम लोगों के बीच में नहीं है।
हम्म। क्योंकि भैया जैसे मैं, मैं कई बार आकांक्षा जी से मिल चुका हूँ पर्सनल लेवल पे भी, तो वो जब भी सेट पे होती थी बड़ी मस्ती मजाक करती रहती थी और साइलेंट साइलेंट रहती थी, लेकिन जब बोलती थी तो बिंदास बोलती थी। और आपने भी काम किया है तो आप जैसे मीडिया वालों के साथ तो अट्रैक्शन एक अलग होता है, लेकिन एज आप को आर्टिस्ट भी आपने काम किया, उनका व्यवहार किस तरीके से था सेट पे, आप जैसे शूटिंग सेट पे भी और फिर या फिर गाने की सेट पे आपके साथ कोलेबोरेशन कैसा था आर्टिस्ट के साथ या फिर बैकग्राउंड डांसर जितने भी होते हैं उनके साथ उनका कैसा रिलेशन था, आप कुछ आप बताएंगे जरा?
बहुत अच्छा था उसका काम करने का तरीका, वो काम भी बहुत अच्छा करती थी।
हम्म।
और जब शूटिंग पे रहती थी तो ऐसा नहीं कि बहुत बेबाक बोलती थी वो लड़की में कुछ ऐसा था ही नहीं, जो अंदर था वो बाहर था, उसका लगता था देख के कि वो बनावटी बात नहीं बोलती है।
हम्म।
बहुत दिल की सच्ची लड़की जो होती है, दिल के सच्चे जो लोग होते हैं, वो ज़्यादा बकर बकर बोलते हैं।
हम्म। हम्म।
हाँ, तो ऐसा नहीं लगा कभी कि वो लड़की कुछ ज़्यादा बोल रही है या किसी भी से, मानिए कि ग्रुप के लोगों से या फिर टेक्नीशियन से, सबसे मिलजुल कर रहती थी, ऐसा कुछ नहीं था, खुले विचार की थी वो।
हम्म। खुले विचार होने के बावजूद भी आखिरकार इंडस्ट्री के इतने सारे लोग, मैंने जितने भी हीरोइन है भोजपुरी इंडस्ट्री की हीरोइन, सब लोग आकांक्षा के सपोर्ट में खड़े हो चुके हैं। सभी लोग कह रहे हैं कि भाई इस तरीके से नहीं होना चाहिए, जांच होना चाहिए, जांच होना चाहिए। लेकिन जो मेल डोमिनेंट है, जो इंडस्ट्री में कहते हैं ना कि मर्दों का राज होता है, हर इंडस्ट्री की बात करते हैं, लेकिन इसमें भोजपुरी इंडस्ट्री में कहते हैं हम परिवार है, परिवार है, परिवार है। और आखिरकार जब परिवार पे ये घटना होती है तो उसके अंतिम घाट पे, उनके अंतिम जब होता है, जो कहते हैं ना कि संस्कार में कोई नहीं है।
संस्कार
जहाँ तक रिपोर्ट पता चला है मुझे कि सात से आठ लोग ही मात्र उस घाट पे थे। तो क्या Bhojpuri industry, album industry Banaras में भी है, जिस तरीके से पटना में है एल्बम में, वहाँ पे भी लगातार पाँच दस सेट चलते रहते, स्टार होते, कोई नहीं गया। कैसे सोचते हैं आप इसको?
इतना दुख लगता है बात सोच करके, ये दुर्भाग्य है भोजपुरी का कि बनारस अभी एक बहुत ही बड़ा शूटिंग पैलेस बन चुका है, क्योंकि वहाँ व्यवस्थाएं मिलती है और योगी जी का सरकार है यूपी में, तो लोग सुरक्षित भी महसूस करते हैं यूपी में।
हम्म। हम्म।
तो यही बात तो मैं जब से वीडियो देखा हूँ कि सात से आठ लोग ये शरीर को लेकर के, मृत शरीर को लेकर के जा रहे हैं घाट पे, उसकी माँ है, चाहे उसके परिवार है, चाचा है, कौन है।
हम्म।
मतलब बनारस में सब लोग के अंदर से इंसानियत ख़त्म हो गया। इतने कलाकार हैं बनारस यूपी से, आप लोग क्या कर रहे हैं वहाँ पे? आप लोग को घाट पे नहीं जाना चाहिए था? वहाँ पे जितने टेक्नीशियन हैं, जितने जितने भी लोग हैं, कैमरामैन हो, राइटर हो, सिंगर हो, कोई भी हो, इतना लोग आप लोग काम किए हैं उसके साथ, ऐसा कोई नहीं होगा जो कि बनारस में काम नहीं किया होगा Aakanksha Dubey के साथ में। आज वो मर गई सिर्फ तो आप लोग सब साथ ही छोड़ दिए। अरे उसके परिवार के साथ खड़े होना चाहिए इस दुख के घड़ी में, उसकी माँ के आंखों का आंसू पोंछना चाहिए, सहारा बनना चाहिए। वो माँ जब रोती है, जिसका परिवार लुट जाता है, इसका बेटा बेटी लुट जाता है, क्या गुजरता है उसके ऊपर, वो वही समझती होगी।
सौ किलोमीटर के दायरे में यदि बनारस को जोड़ दिया जाए तो मुझे लग रहा अभी भी आठ से दस फिल्में चल रही होगी भोजपुरी की, और एक भी टेक्नीशियन नहीं है। यहाँ तक कि सोशल मीडिया पर एक शब्द लिखने के लिए कोई तैयार नहीं है, सिर्फ Aakanksha Dubey श्रद्धांजलि। लेकिन इसकी बात कोई नहीं कर रहा है कि जांच होनी चाहिए, जांच होनी चाहिए। इसकी बात क्यों नहीं लोग डरते हैं कहीं हमारा काला चिट्ठा, जो काली सच्चाई है, चकाचौंध जो रोशनी है, जो भोजपुरी इंडस्ट्री या फिर फिल्म इंडस्ट्री का जो चकाचौंध रोशनी है आगे का और पीछे की जो सच्चाई होती है वो कहीं बाहर तो नहीं आ जाएगी?
देखिए, हम तो शुरू से ही साफ बोलते हैं, मैं सत्य के साथ रहता हूँ, चाहे मैं गलत अगर रहूँ तो मुझे भी दोषी ठहराएंगे लोग, और बोलना चाहिए तब तो आदमी सुधार करेगा।
जी।
अपनी गलती कब सुधार करता है? जब उसको लोग बताते हैं या फिर खुद लगता है कि हम गलत हैं। आज के डेट में मुझे तो उनसे मांग है जो पावर में है।
हम्म।
आप Ravi Kishan भैया सांसद हैं आप गोरखपुर से, दिनेश लाल यादव भैया वहाँ आजमगढ़ से सांसद हैं, Manoj Tiwari भैया एक पावर नेता के बहुत बहुत बड़े नेता हैं आप। आप लोग को आवाज़ उठाना चाहिए कि आप लोग के साथ की लड़की आप लोग के साथ भी काम की है वो, और आप लोग अच्छे से जानते हैं उसको, और अगर नहीं भी जानते हैं तो एक कलाकार के नाते, एक फैंस के नाते, एक इंसानियत के नाते आपको आवाज़ उठाना चाहिए था कि वो लड़की का आखिर मौत कैसे हुआ, क्या इसके पीछे का राज है। आखिर वो होटल में गई तो उस समय तो ठीक थी, होटल में लाइव आई है तो ठीक है, रो रही है, लेकिन ये तो नहीं लग रहा था कि वो मर जाएगी आज के दिन में।
हम्म हम्म हम्म
अब मरने के बाद इतना अफसोस होता है लोगों को, जिस समय ज़िंदा है उस समय भी उसका कदर करना चाहिए। मुझे ऐसा लगता है कि उसके कितनी लड़कियां हैं जो काम के लिए तड़प रही है, लोग काम नहीं देगा, और जब मर जाएगी ना तब उसके बारे में शोक व्यक्त करेगा और उसका फेसबुक पे फ़ोटो डालना है, Instagram पे डालना है।
हम्म।
आज से कम से कम ये लोग सोच लें कि जो लोग काम के लिए फ़ोन करते हैं ना, चाहे लड़का हो लड़की हो, सब पर ध्यान देना पड़ेगा, नहीं तो कल के डेट में सभी लोग मरे पड़े मिलेंगे और कुछ नहीं होगा, फिर सिर्फ शोक व्यक्त करेंगे हम लोग ऐसे।
Aakanksha Dubey की माँ मीडिया के सामने कहती है कि समर सिंह जो कथा कथित बॉयफ्रेंड के नाम से पूरा मीडिया बता रहा है, उनका नाम लिया जा रहा है, इसके बारे में आप क्या क्या कहेंगे कि क्या समर सिंह ने ही टॉर्चर किया? का बात आ रही है कि पाँच करोड़ कैश की बात आ रही है कि पाँच करोड़ पेमेंट पेंडिंग थी, क्या ये आपको लगता है? इसको आप कैसे देखते हैं?
देखिए, इसका जांच हो, चाहे कोई रहे इसके पीछे, निष्पक्ष रूप से जांच हो। योगी सरकार से मेरा मांग है कि आप इसका ज़रूर जांच करवाइए। आप पे लोग पूरे देश भरोसा करता है और आप वैसे मुख्यमंत्री हैं कि लोग गर्व करता है आपके ऊपर, और आपके ही क्षेत्र में घटना हुआ है तो मुझे लगता है कि योगी जी ज़रूर इसका न्याय दिलाएंगे। और क्या हुआ है, वो अगर मरी है तो किस कारण से, अगर आत्महत्या की है तो किस कारण से की है, या हत्या हुआ है तो कौन किया है, इसका तो एकदम जांच होना चाहिए, सीबीआई जांच हो इसका, ताकि पता चले आगे कि कोई लड़की के साथ ऐसा ना हो, किसी लड़के के साथ ऐसा ना हो। हम सबके लिए बोल रहे हैं, आज इतनी हीरोइनें हैं भोजपुरी में, चाहे हीरो हैं, किसी के घर ऐसा घटना घट सकता है। आज क्यों चुप हैं सभी लोग? आप लोग अगर इस पे आवाज़ उठाइए, थोड़ा सा इसका जांच होना चाहिए, क्या हुआ नहीं हुआ है, तब तो उसकी माँ की जो आंखें में आंखों में आंसू है उसको कौन पोछेगा? न्याय मिलेगा तब तो उसकी माँ को पता चलेगा, उसके परिवार को न्याय कितना ज़रूरी है, आप सभी लोग जानते हैं।
तो सिंपल सी बात है, ये इंडस्ट्री आखिरकार चुप क्यों है? पवन सिंह से भी एक अपील है कि आपका एक गाना आता है सुबह सुबह ही साथ में, और आप अभी तक एक शब्द नहीं बोल पाए हैं अपने सोशल मीडिया पर, आखिरकार आप भी चुप क्यों हैं? तीन सांसद क्यों चुप हैं? और पूरा भोजपुरी इंडस्ट्री मेल डोमिनेट आखिरकार क्यों चुप है? कई सारे सवाल हैं जो छोड़ के जा रहा हूँ, जवाब मिले आपको भी लगे कि कुछ होना चाहिए तो नीचे आप comment बॉक्स में ज़रूर बता सकते हैं। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।